हम लोग को ये भी सिखाया जाता है कि आपस में एकजुट कर रहना है, हिंदू और muslman एक साथ रहे। ये नहीं सिखाया जाता है कि आपस में बैत रखो।
मदरसों ने हमेशा मुहिब वतन पैदा किए, वतन से वतन दोस्त बनाए।
दस बजे के बाद हिंदी, इंग्लिश, मैथ सब पढ़ाई होती
तो बाज़ाब्ता इनको यहाँ तालीम कंप्यूटर की दी जाती है।
हमारा मज़हब यही सिखाता है, जिस मज़हब जिस मुल्क में रहो उस मुल्क को सपोर्ट करो।
और हिंदी है, ये क्या है? अंग्रेजी की किताब है।
यहाँ पर पढ़ाया जाता है कुरान के साथ अरबी उर्दू हिंदी इंग्लिश मैथ।
फेस्टिवल आप लोग दो ही मनाते हैं, दो ही त्यौहार मनाते हैं।
हाँ बस दो ही मदा दो ही त्यौहार में पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी।
हम लोग बच्चों से पैसा नहीं लेते।
पैसा कहाँ से आता है आप लोग?
अब हमें जो मुंतज़िम है कहाँ से देते हैं।
संचालक बताएंगे। अभी मौलाना साहब बहुत जिक्र चलता है जिहाद का, जिहाद का इस्लाम से क्या संबंध है,
देखिए, जिहाद जिहाद के माने असल होते हैं जद्दोजहद, कोशिश करना।
जिहाद का मायने क्या होता है असल में? उत्तर प्रदेश की योगी सरकार मदरसों की सर्वे कराने वाली है और अभी हम सिवान के हसनपुरा प्रखंड के तिलकत्थू सर सैयद नगर तिलकत्थू मदरसे में पहुंचे हैं और एक छोटा सा मदरसा है, इसको चलाते हैं जो संचालक हैं इसके हाफिज जुबैर आसिम हमारे साथ में मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि किस तरीके से मदरसे ये लोग चला रहे हैं और क्या कुछ यहाँ पे तालीम दी जा रही है, क्या कुछ सिखाया जा रहा है बच्चों को और सर्वे को लेकर के इनके मन में क्या ख्याल है कि आखिर सरकार सर्वे कराना चाहती है तो इनसे कुछ इनको परेशानी दिक्कत होने वाली है या फिर इससे फायदा होगा।
देखिए, जहाँ तक सवाल है मदरसों के, जो गैर सरकारी मदरसे हैं उनके सर्वेक्षण या उनके जो सर्वे की भी जो बात कर रहे हैं लोग, इससे अहले मदरसा को कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है और न इससे कोई घबराहट है। ये मदरसे जो हैं आज से नहीं, हिंदुस्तान आज़ाद भारत के हिंदुस्तान के तारीख़ में इनका क्या अहम किरदार है, रोल है, हैं, वो जग जाहिर है, वो छुपी ढकी बात बात नहीं है। डेढ़ सौ साल तारीख़ मौजूद है कि मदरसों ने हमेशा मुहिब वतन पैदा किए, वतन से वतन दोस्त बनाए। मदरसों का जो निज़ाम है, हमें हुकूमत हिंद के संविधान से हमें राइट मिला हुआ है, अधिकार मिला हुआ है कि हर आदमी, हर व्यक्ति या हर मज़हब और मिल्लत के लोग अपने पसंद के इदारे खोल सकते हैं और चला सकते हैं। संविधान के आर्टिकल 25, 27, 29, 30 के अंदर ये बातें खुले तौर पर, वाज़ेह तौर पर मौजूद हैं कि अक़लियती इदारे खोले जा सकते हैं, चलाए जा सकते हैं। ये ऐसे देशभक्त लोग हैं मदरसे वाले <coughs> कि इनको किसी से कुछ लेना देना नहीं, ये तो बोरी और चटाइयों पर बैठ करके तालीम देते हैं और यहाँ के तालीम की स्तर को बल्कि परसेंटेज को बढ़ाते हैं। चल के देख सकते हैं बच्चे क्या पढ़ते हैं।
पहले ये क्या रूम है, इसमें क्या होता है?
ये देखिए, ये इसमें कंप्यूटर, हमारे कुछ बच्चों को कंप्यूटर सिखाया जाता है, जो बच्चे सीखना चाहते हैं, जो इस लायक हैं कि वो कंप्यूटर की तालीम ले सकें, तो बाज़ाब्ता इनको यहाँ तालीम कंप्यूटर की दी जाती है।
संख्या तो कंप्यूटर के एक ही है।
असल में अब तो यहाँ सब कुछ लोगों के इमदाद व ताउन से होता है और ये मदरसा भी छोटा है, अभी उतने बच्चे भी नहीं हैं, तो एक कंप्यूटर से अभी हम काम चला रहे हैं।
मतलब ये जैसे कहा जाता है कि सिर्फ इसमें दिन की तालीम नहीं तो दुनिया का भी तालीम दिया जा रहा है, टेक्नोलॉजी का।
आइंदा विस्तार के भी इसमें आगे बढ़ाने की भी कोशिश। बिल्कुल दुनिया की तालीम दिया जा रहा है।
बच्चे यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं तो इनसे जानते हैं, क्या नाम है आपका,
मोहम्मद बिलाल।
क्या सीख रहे हैं?
अभी इस टाइम जो जैसे घंटी लगता है, जिसके स्कूल में घंटी लगता है, इसी तरह सुबह से ये पढ़ाई होता है। उसके बाद दस बजे के बाद हिंदी, इंग्लिश, मैथ सब पढ़ाई होता है।
शेड्यूल बना हुआ है कितने से इतना तक,
जैसे स्कूल में शेड्यूल बना हुआ है, इसी तरह ये भी बना हुआ है कि इस टाइम से इस टाइम पढ़ाई होगा, इसको इसको। अलग अलग उस्ताद हैं और टीचर हैं कि ये ये अलग पढ़ाएँगे, ये हिफ्ज़ पढ़ाएँगे, ये नाज़रा पढ़ाएँगे, ये हिंदी पढ़ाएँगे, ये इंग्लिश पढ़ाएँगे, इसी तरह बना हुआ है।
अभी हिफ्ज़ का क्लास चल रहा है।
हाँ, अभी हिफ्ज़ का है।
और क्या पढ़ाया जाता है इसके अलावा दुनियावी की मतलब जो इस्लामिक किताब है इसके अलावा क्या?
इसके दीनियात भी पढ़ाया जाता है, तजवीद भी पढ़ाया जाता है, बेइज्जती समय बहुत जैसा किताब पढ़ाया जाता है, बहुत सिखाया जाता है। हम लोग को ये भी सिखाया जाता है कि आपस में एकजुट कर रहना है, हिंदू और muslman एक साथ रहे। ये नहीं सिखाया जाता है कि आपस में बैत रखो, ये सिखाया जाता है कि यहाँ आपस में रहो, मिलजुल के रहो, सबसे एकता के रहो, रहो। ये नहीं सिखाया जाता है कभी भी कि किसी से दूरी रखो, ये को, कोई भी मज़हब से आए आपस में बैर बैर नहीं रखना चाहिए।
सभी धर्मों को सम्मान करना।
हाँ, हम हमारा मज़हब यही सिखाता है, जिस मज़हब जिस मुल्क में रहो उस मुल्क को सपोर्ट करो। मेरा मज़हब सिखाता है, इस्लाम सिखाता है कि आपस में बैर मत रखो।
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम मोहम्मद अहमद रज़ा है।
क्या क्या पढ़े हैं अभी तक?
हम यहाँ पे कुरान शरीफ पढ़ते हैं और हिफ्ज़ करते हैं और हिंद छठा पारा में सबक है।
कितना पारा तक पढ़ लिए?
जी जी और हिंदी इंग्लिश पढ़ते हैं।
हिफ्ज़ चल रहा है आपका? हिंदी इंग्लिश भी पढ़ते हैं?
जी।
हिंदी में क्या क्या जानते हैं?
हिंदी में सब कुछ लिखना जानते हैं, नाम नाम लिखना है, सब हिंदी लिखना है, सब कुछ जानते हैं।
देश कब आज़ाद हुआ था भारत?
उन्नीस सौ सैंतालीस में
उन्नीस सौ सैंतालीस किस तारीख को?
पंद्रह अगस्त।
अभी मौलाना साहब बहुत जिक्र चलता है जिहाद का, जिहाद का इस्लाम से क्या संबंध है?
देखिए, जिहाद जिहाद के माने असल होते हैं जद्दोजहद, कोशिश करना, मेहनत करना, हैं।
जिहाद का मायने क्या होता है असल में, किस चीज़ के लिए?
अब किसी भी अपने राइट के लिए, अपने अधिकार के लिए, अपने हक के लिए, तालीम के लिए, हैं, कोई भी जिस चीज़ के लिए आदमी उसमें कोशिश करता है उसको जिहाद कहते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि जिहाद का मतलब ये स्पेशली,
जिहाद का मतलब तो अभी जो बतलाया जाता है, जो दुनिया के नज़रों में है कि अपने धर्म के लिए दूसरों का कत्ल करना, मारना, ये सब बतलाया जाता है।
देखिए ये ये हमारे धर्म तो हरगिज़ ही नहीं, किसी धर्म ने ऐसा नहीं तालीम दिया है।
ये अलग बात है कि किसी चीज़ को किसी धर्म से किसी चीज़ को जोड़ दिया जाए, ये हम समझते हैं कि ये बेलावजह की बात है। इसके तरफ लोगों को तवज्जो नहीं देनी चाहिए। ये भी सिर्फ वर्गलाने के लिए और एक तरह से एक विशेष समुदाय
जिहाद का आपसे ये बता रहे हैं कि संघर्ष करना जिहाद उर्दू शब्द में कहते हैं,
संघर्ष करना है, असल कर, असल संघर्ष ही करना है, मेहनत ही करना है।
उसका मतलब ही होता है संघर्ष,
अब अब जो जाहिर सी बात है, हर आदमी किसी के अधिकार को दबाया जाए, अब वो अपने अधिकार के लिए लड़े तो अब उसको आप जिहादी कह दीजिए, ये अलग बात है।
मतलब अपने अधिकार के लिए लड़ना जिहाद है।
नहीं, आप कह दीजिए कि ये जिहाद है।
मतलब जिहाद का अर्थ क्या होता है ये, ये तो क्लियर हो गया।
माने वो तो हम बोले बता ही रहे, तो आपको बता ही रहे हैं कि जिहाद के माने होते हैं अपने अधिकारों के अपने हक के लिए लड़ना है।
हक लेना।
जिहाद यानी किसी चीज़ के लिए मेहनत करना, जद्दोजहद करना, ये भी जिहाद है। हैं, कलम की तालीम लेना, कलम लोग कहते हैं कलम के धानी हैं।
बच्चे स्कूल के किताब खोले हुए हैं, दिखाइए। ये तो हिंदी का चल रहा है और हिंदी है, ये क्या है, अंग्रेजी की किताब है।
जी, ये छोटे छोटे बच्चे हैं, वो तो नीचे आप जो हैं बच्चों से पूछ रहे थे।
यहाँ पे और लैंप ये सब चल रहा है, स्लीप, टाइगर, ऑरेंज, क्या क्या पढ़ाया जाता है यहाँ पर आपको?
जी
यहाँ पर पढ़ाया जाता है कुरान के साथ अरबी उर्दू हिंदी इंग्लिश मैथ।
इंग्लिश भी पढ़ाया जाता है, मैथ भी पढ़ाया जाता है।
जी। जी।
कहाँ के रहने वाले हैं?
मधुबनी जिला।
मधुबनी से हैं।
जी।
तो आप लोगों को क्या क्या सिखाया गया अभी तक, क्या क्या सीख लिया?
बहुत चीज़ यहाँ पर सीखे हैं बहुत अच्छा पढ़ाई हो रहा है दीन तालीम सिखाया जा रहा है।
कितना पैसा लगता है यहाँ पढ़ने में?
पढ़ने में पैसा नहीं लेते हैं कुछ नहीं।
क्या करते हैं पिताजी आपके?
पिताजी सिलाई करता है।
इंग्लिश पढ़ रहे हैं आप। क्या क्या सीख लिए इसमें?
Hindi English math Urdu
इसमें आपको अभी क्या आता है, एबीसीडी आता है या उससे आगे बढ़ गए हैं?
A B C D आता है आगे बढ़ गए।
मतलब अंग्रेजी वगैरह याद है? ऑरेंज का सुनाइएगा, स्पेलिंग क्या होता है ऑरेंज का?
ए आर ओ एन संतरा का संतरा O R A N G E orange orange मतलब संतरा।
ऑरेंज का, ऑरेंज संतरे का। अच्छा, एलिफेंट का क्या होगा?
E L E P H A N T elephant elephant मतलब हाथी।
मतलब ये सब भी सिखाया जा रहा है। तो ये पंद्रह अगस्त का पोस्टर भी आप लगाए हुए हैं, प्रोग्राम हुआ था कुछ
जी, असल अभी हाँ, पंद्रह अगस्त को हम लोग हमेशा पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी को बड़े धूमधाम से मनाते हैं और कायदे से मनाते हैं। बिल्कुल जो हमारे संवैधानिक अधिकार है, जो तरीक़ा बताया गया है, उस तरीके से हम
इस मदरसे में? और कौन सा प्रोग्राम मनाया जाता है इन दोनों के अलावा, पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी के अलावा?
इनके अलावा जब मदरसे में बच्चे हाफिज़ होते हैं ये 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 तो उनके जब दस्तार बांधा जाता है, उसके अलावा बस वो होता है।
दस्तारबंदी तो होता ही है, मतलब फेस्टिवल आप लोग दो ही मनाते हैं, दो ही त्यौहार मनाते हैं यही
और पंद्रह हाँ बस दो ही मदा दो ही त्यौहार में, पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी, उसके अलावा कोई ख़ास नहीं।
और यहाँ पे कुछ जो शिक्षक अंग्रेजी उनको हिंदी में बोले और यहाँ पे तालीम देते हैं।
थोड़ा सा जगह दीजिए बाबू। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम सैयद अजीज़ असगर है।
तो आप क्या पढ़ा रहे हैं?
बच्चों को तालीम दे रहे हैं इंग्लिश की।
इंग्लिश की उर्दू भी पढ़ाते हैं, इंग्लिश
उर्दू भी पढ़ाते हैं, हिंदी भी पढ़ाते हैं और इंग्लिश भी पढ़ाते हैं।
कितना तनख्वाह लेते हैं इनसे?
पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपये देते हैं।
कितने घंटे पढ़ाते हैं?
तकरीबन दो ढाई घंटे।
बच्चों से क्या पैसा लेते हैं आप लोग?
हम लोग बच्चों से पैसा नहीं लेते हैं।
पैसा कहाँ से आता है आप लोग?
अब हमें जो मुंतज़िम है कहाँ से देते हैं।
अच्छा, संचालक बताएंगे कहाँ से। आप तो पैसा लेते नहीं हैं बच्चों से, कहाँ से फिर पैसा लाते हैं देने के लिए शिक्षकों को?
तो देखिए, वही आपको बता रहे थे, हम नीचे ही बताने वाले थे कि ये मदरसे का जो सिस्टम है पूरा, ये पूरा का पूरा तवक्कल तो अल्लाह, यानी अल्लाह के भरोसे, अल्लाह के भरोसे पे ये सिस्टम चलता है। अब ये है कि जो लोग muslman हैं अपने धार्मिक हैं तालीम को ज़िंदा रखने के लिए वो अपने बच्चों को पढ़ाते भी हैं और फिर ताउन भी करते हैं। सदका, खैरात, ज़कात वगैरह जो होता है, ये एक सिस्टम है जो मदरसों को चलाने में सहूलत होती है इनसे। तो लोग ईद बकरीद के मौके पर और बीच में धान गेहूं के मौके पर और ऐसे बीच बीच में भी ज़कात, सदका, खैरात वगैरह निकालते रहते हैं। इसके ज़रिए से ये सारी ज़रूरतें पूरी की जाती हैं। चूँकि इतना इसके लिए काफ़ी नहीं है मदरसों को चलाने के लिए, इसलिए कि बहुत सारे जितना स्टाफ है, किसी की तनख्वाह जो है दस हज़ार है, किसी की नौ हज़ार है, और किसी को दो दो घंटा अगर तालीम है तो दो पाँच हज़ार रुपया से कर लेते हैं।
तो ये चंदा तो समझ गए, ये चंदा जो है लोग ला के पहुंचाते हैं या फिर जाना पड़ता है लाने के लिए कहीं कहीं?
जी, कुछ तो लोग ला के देते हैं और कुछ जो है कभी कभी जैसे ये बताया ना आपको कि रमज़ान के मौके से और धान गेहूं के जब फसलें तैयार होती है उस मौके से दरजे दरजे जाते भी हैं हमारे लोग। ये तालीम कुछ लोग बच्चे तालीम देने में रहते हैं कुछ बच्चों को, और कुछ स्टाफ चले जाते हैं, फिर आज वो जाते हैं तो कल वो जाते हैं, ऐसे
अच्छा, मतलब कि फ्री में पढ़ाने के लिए आप लोग पैसा मांगने भी जाते हैं लोगों से, एक तरह से ये कॉल ले लो,
हाँ, ताउन मांगते हैं, लोगों से मदद मांगते हैं। और ये जो
दोनों करना है, पढ़ाना भी है फ्री में और खुद मांग के लाना है अपने से।
मांग के भी लाना है। और दूसरी बात ये है कि सबसे बड़ी बात ये है कि हमारे ख़ास तौर से मैं अपने इदारे के बारे में बोल रहा हूँ कि सीवान से बाहर से कहीं से इसका कोई इनकम पॉइंट नहीं है। हम सीवान डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही सीवान के लोगों से मांग मांग कर ताउन लेकर के चलाते हैं।
और क्या स्थिति है अगल बगल के मदरसों का इस प्रखंड क्षेत्र में, कैसे चलता है वो सब?
और सब भी मदरसे भी जहाँ तक जो प्राइवेट मदरसे हैं, जो गैर सरकारी हैं, उनका भी यही सिस्टम है, वो भी लोगों से ताउन लेकर ही चलाते हैं।
कितने सरकारी मदरसे कितने होंगे?
सरकारी मदरसे सीवान डिस्ट्रिक्ट में तो उतना मुझे इल्म नहीं है, ऐसे दो चार प्रमुख हमको मालूम है। प्रमुख स्थान पर जो है जैसे सीवान में गौसुलवरा हो गया और मोहिउल शकुलटोली है और यतीम खाना है, इसी तरीके से आपके खुजवा में है मदरसा इस्लामिया, और और भी कई एक जगह सरकारी मदरसे हैं।
वहाँ के बच्चों को जो सुविधा मिलता है आप लोग यहाँ मुहैया करा पाते हैं अपने स्तर से?
देखिए, वहाँ के बच्चों को जो सुविधा, वहाँ तो सरकारी तौर पर सुविधाएँ दी जाती हैं, सरकार से उनको ग्रांट मिलता है, असातिज़ा को तनख्वाहें मिलती हैं, वहाँ उनके सारे पालन पोषण के लिए जो खुराक वगैरह होता है वो सब मिलता है। लेकिन हम लोगों को तो मांग के ही करना है, तो हम सारी चीज़ों को व्यवस्था करते हैं। अब बच्चे यहाँ इसलिए आप जाकर वहाँ देखिए, वहाँ बच्चों की तादाद हमारे यहाँ हमारे यहाँ बच्चों की तादाद इसलिए हो जाती है कि हमारे यहाँ तालीम के ऊपर पूरा का पूरा फोकस होता है, एजुकेशन के ऊपर पूरा फोकस होता है, और बच्चे जो हैं वो अपने स्वेच्छा से, अपनी खुशी से आते हैं पढ़ने के लिए, या नहीं या कि किसी को कोई दबाव में या किसी तरह।
ठीक है और सरकारी में प्रक्रिया भी तो बहुत होता होगा दाखिला के लिए, यहाँ तो कुछ ना कुछ होगा नहीं।
हाँ। नहीं, देखिए यहाँ भी प्रक्रिया है, आजकल पहले नहीं था। आजकल जैसे अब कोई बच्चा एडमिशन के लिए आता है, वो कहीं का भी है तो उसके माँ बाप के आधार कार्ड लिए जाते हैं, उसका उसका फ़ोटो लिया जाता है, फिर सौ रुपया दाखिला फीस वही लेते हैं। उसके अलावा कभी इनसे कोई चीज़ नहीं ली जाती है। बल्कि अगर इसमें कोई इस तरह का बच्चा है जो और भी <laughs> गरीब है या कमज़ोर है।
अच्छा सर्वे का जो बात चल रहा है, अगर सरकार करा ले और देख ले कि आपके यहाँ तालीम अच्छा दिया जा रहा है, सुविधा नहीं मिल रहा है, तो अगर सुविधा दे सर्वे के बाद तो तो एक फायदे की भी बात हो सकती
देखिए देखिए फ़ायदे की बात तो है, लेकिन उसमें है क्या कि वो जितना हमारी ज़रूरियात है उतना वो पूरा नहीं करते हैं, लेकिन फिर वो हस्तक्षेप करना शुरू कर देते हैं, अपना वाला करना शुरू कर देते हैं। इसलिए बहुत सारे हमारे जो मदरसे के हमारे अकाबिर हैं, जो हमारे गार्जियन टाइप में हैं, वो नहीं चाहते हैं कि मदरसों को हम सरकार के वो में हाथों में दें। इसलिए कि जो सरकार के हाथों में चले जाने, सबसे बड़ी बात तो यह है कि टीचर मनमानी हो जाते हैं और सरकारी सैलरी मिलने रहता है, फिर आज़ाद बच्चे आज़ाद हो जाते हैं, सरकार टीचर आज़ाद रहते हैं, तालीम का जो मेयार है वो घटने लगता है, वो कमज़ोर होने लगता है।
सरकारी सैलरी मिले। तो जो भी आपकी प्रतिक्रिया हो इन बातचीत के दौरान, जो आपके मन में चल रहा हो लिखिए और फेसबुक पर देख रहे हैं शेयर कर दीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।